फोर द ये ना seat sharing समझा होता को आये पहले बिहार में क्या मतलब है दोनों के कड़ी का से जूढ़िए गाप यह तरफ यहां seat sharing समझा होता है दूसरे तरफ बिहार मंतरी मंदल की चर्चा चल डएगी वहां मारा-मारी seat sharing का हो रहा यहां मंत्री मंडल का चर्चा करके आपका ध्यान बटकाया जा रहा है यानि कि कुछ भी तय नहीं हुआ है सिर्फ एक ही बात तय हुई है और वो चिराग पासवान की पांच सीटे ना निटीज कुमार किस सीट पर चुनाव लडेंगे अब कितने सीटों पर चुनाव लडेंगे यह तय हुआ है फिर कहिए का आपके 16 सीट मिलेगी हम करें कि ना चोज सीटे निटीज कुमार जो लडेंगे अपने सिंबोल पर लडाएंगे उमिद्वार वो बीजेपी का उमिद्वार होगा पनोर मंकुरूप जो सोचता है वो करता है पमश्कार भारत लाइफ देख रहे हैं आप और ये भीतर की बात है जहां पर चर्चा हम करते हैं राजनिती गलियारे में परदे के पिछी ड्रची जा रही कहानी पर वो कहानी क्या है राजनिती गलियारे की बाबा आपको बताते हैं देखिए नितीस कुमार से लेकर चिराग पासवान तक सब कोई एंडिये गडबंधन में सीट बटवारे को लेकर अब धीरे-धीरे रिलैक्सिंग मोड में जा रहे हैं इसलिए हम कह रहे है क्योंकि दिल्ली में सब कुछ नरेद्र मोडी की सरकार और जेपी नडड़ा के द्वारा सेट किया जा रहा है कि अब कही न कहीं एंडिये गडबंधन का सीट जो है वो अपने घटक दलों के बीच में बाट देना चाहिए 2024 का चुनाओ नजदीक है एक महिना के अंदर में सब कुछ शुरू हो जाएगा महज 15 तारी क्या होली के बाद से ये सारी प्रक्रियाएं निर्वाचन आयों के तरब से शुरू कर दी जाएंगे बिहार में एलेक्शन और देश भर में कैसे एलेक्शन सेट करना है लेकिन उससे पहले जो परिस्थितिया उत्पन हुई है कि चिराग के सीट क्लियर होते कर दिया स्क्रिनिंग उमिद्वारों के लिस्ट रेडी कई चौकाने वाले नाम ये जानना बहुत ज़रूरी है कि चिराग पासवान ने सीट सेरिंग का मामला तो सुल जा लिया है लेकिन उमिद्वार कितने हैं उनके पास में 2019 के अगर बाचित की जाए तो लजेपी उस समय एक ही गोट था तब 6 सीट उनको दी गई थी 6 सीटों में सारे जो जब से राम बिलास पासवान का निधन हुआ उसके बाद सभी चिराग पासवान को छोड़के चाचा पसुपति पारस के साथ आ गए ऐसे चिराग पासवान की नाराजगी बढ़ी थी कि अचानक से जब पाटी दो धड़ों में बढ़ती है तो कई सांसद उनके अपने नहीं होते हैं धोखा दे देते हैं चिराग का ये मानना है कि उन धोखा देने वाले उन्में द्वारों को रिपीट नहीं करेंगे हला कि अब परिस्तित्य आउत्पन हुई थी चिराग का जैसे ही एक पड़ा जनाधार बना कई सांसद चिराग पासवान के संपर्क में आ गए तो अब सवाल ये उठता है कि वून सांसदों को क्या चिराग पासवान एक बफिर से 2024 में मौका देंगे शलिए इसी वे भीतर की बात में जानें कि बाबा से चर्चा करते हैं कि बाबा चिराग पासवान को लेकर के जो अटकले लगाई जा रही थी कि चिराग नराज है चाचा को बाहर करना चाहते है अंतता कल देर साम सब कुछ क्लियर हो गया चिराग को पांच सीटे मिल रही है यह वसपष्ट है तो क्या आप ये पुराने चेहरों को चिराग रिपीट करेंगे कि नए चेहरों नए उमिद्वार आएंगे इस बार चोविस घंड़े से चर्चा एक्ष्ट हो रही है आपने भी ख़वर किया है जी जी बिलकुल छोड़ देजेना सीट शेरिंग समझा होता को आये पहले बिहार में आये हमरे बिहार में नहीं कहता है आये ना हमरे बिहार में आये बिहार में जरासा मंत्री मंडल का विस्तार करके दिखा दिखा देजेना क्या मतलब है दोनों के कडिक पैसे जुड़िए गा एक तरफ जहां सीट सेरिंग संझ होता है दूसरे तरफ बिहार यहां मंत्री मंदल का चर्चा करके आपका ध्यान बटकाया जा रहा है समझ रहे हैं बात को ना यानि कि कुछ भी तय नहीं हुआ है सिर्फ एक ही बात तय क्या करेंगे माजी यह भी तय नहीं हुआ है जब तक आपके सामने कागज नहीं आ जाता है आपको याद होगा 2019 में क्या हुआ था जब 2019 की बात आई तो नितिश कुमार ने अपने बड़े भाई होने का फाइदा उठाया कल हम लोग ख़ब नहीं किये थे पहिंचा ले लि चुनाव लड़े पहिंचा वापस की बात भी अबने कल कहा था लेकिन अब जो इस्थिती बर्तमान में बनी है उसे स्थिती में नितिश कुमार कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे इस पर हमेशा से हम लोग सबसे अलग रहे हैं बिलकुल 10 से 12 सीटे हम बता रहे हैं आ प्रिश कुमार के सीटों पर ही अहले जो बीजेपी के साथ लड़ेगा यह सारी चीजे तय हैं अब इसको लेकर के यहां नितिश कुमार के पास विशे साधिकार हें कि मंत्री मंडल का विश्तार करें नहीं करें कल रात बर यह खबर चली कि बीजेपी ने अपना लिस्ट नहीं दिया है बीजेपी ने तो दिया था प्रिंस राजगा अपने लिस्ट के साथ नाम कहने मान गए नितिश्कुमार कहें पसुपतिकमार पारस रात में भड़क गए यह सारी चीजें कहीं न कहीं उस माहौल की तरफ आ रही है कि आखिर चिराग पास्वान के साथ सबसे प कि आखिर नाम को भुड़ा है वो बुष्पूरी में लोगों कहा है जिए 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 क्या करेंगे जब अपने पांच सांस्दों को नहीं रख पाए इस सब लोग गये था ना कि हमको भी कुछ बनमा देंगे, किसी को कुछ नहीं बनवाने का यह तो अपनी कुर्सी बचाने के हमें इसक कहीं खेल खेहले थे और नित्यश्कुमार उसके अगवा थ है बदले में नित्यश्कुमार डलान सिंगी को च्छे करना पक्राइट बने सिर्थ हैं लड़ात्री तेलों मुगा और धिल साली कहानी स знаком सरह एक होता से युद्ट ह expressique अगर यह चांपास्वान दान्यजिक कर सकते हैं अगर ayam प्रवादू परसाथ से लेकर कि मिसा भार्तित लेकर कि तेजस्वी आदव तो तो यह सारी चीजें जो हैं कहीं न कहीं साफ नजर आ रही है कि चिराग पासवान एक फैक्टर जरूर है बिहार की राजनीत में और यह फैक्टर 2021 के बाद जब से पाटी टूटी है तब से चिर लोगों पर चिराग पासवान ने अंगली रखा है जो जो संभावित उमिद्वार उनके हैं वो सभी चॉप पे जा रहे हैं जहानावाद में आपने देखा बिलकुल बिलकुल नमो एप पर जो देस भर्व के सांसदों की अगर लिस्ट बनाई जा रही है यह उमिद्वार नमबर दो पर चलने वाला बेक्ती चिराग पासवान की पाटी में चिदरन्जन और चिंटू भी है तो वहीं आप और भी नाम को देखिएगा तो आपको उसी तरह की बात महज़र आएगी इसमें जमुई की बात कर लें तो जमुई में देखिए नाम तो नहीं बता हैं ल वहाँ भी हैं लेकिन जो चिराग पासवान की छे सीटे थी वो तो वो मांगी सकते हैं ना कि भाईया 2014 में भी सीटे हम जीत करके आए 2019 में भी इन सीटों को हमको दिया गया और ओरिजिनल एलजेपी कौन है हम है इस बात को लेकर कि जब हाजीपूर की जंता ने स्थाफित क कि राम बिलास पासवान के जगह पर अगर कोई आता है तो ये कलम ने बताया भी था कि जितना सेवा राम बिलास पासवान का किया था प्रश्पतिकुमार पारस ने वो सारा सूध ब्यास सहीत वापस हो गया पांच साल सांसद रह गया मंत्री भी बनने का मोंका मिला सब वस सब पूरा मेरे बदॉलत मुख्यमंत्री बने अब यहां जो सीटे हैं उस पर बात करना बहुत ज़रूरी है बैसाली में आज से तीन दिन पहले आपने देखा अब डिरेक्ट हेलीकॉप्टर से आए जबकि हेलीकॉप्टर चाहना बंद कर दिया थे 2020 के बाद लेकिन हेलीकॉ करम चल रहा था वहां तुरत पहुंचना ज़रूरी था कि नितीश कुमार कहीं खेल कोई जर जर ना कर दे घुमाना दे दमरू मत बजा दे तो बैसाली की सीट पर देखिए दो संजय सिंह हैं इसके बाद बीना दे भी है और चिराग पासवान के रिलेशन के भी एक दो लो लेकिन उमीदवारों की भरमा देख कर के बैसाली की सीट उनको चाहीं जिए इसके लिए अगर बैसाली की सीट नहीं चाहिए तो बदले में कुछ चाहिए ठिवतितं कयी बात कर लिये बी कई okay dr डॉक्टर, इंजीनियर, कॉर्पोरेट जगत के बड़े बड़े नाम, सब इनके साथ जुड़े हुए और इस बार इसलिए हम बता रहे हैं, कि चौकाने वाला इनके उमिद्वारों के लिस्ट इसलिए होगी कि सब कुछ बिल्कुल नहीं होगा, चिराग पास्वान एक ऐसी टीम बनाने जा रहे हैं, जो बिहार 1st, बिहारी 1st को आपि याद कीजिएगा, कि एक सेकंड के लिए भी, एक अपने बयान में ऐसा नहीं हुए, कि बिहार 1st, बिहारी 1st का उन्होंने विजन नहीं दिया है, और यह सारे लोग, जिनका नाम मैं ब जो अपने आपको वहां से पूरी तरह से तयार कर चुके हैं अब ऐसी स्थिति में खगडिया में आप समझ लीजे कि महभूबली कैसर का कहीं दूर दूर तक है उनको उनको ऐसा एंटी इंकमेंसी लागू हो गया है कि खगडिया के जनता के बीद में जाए तो इस पर ट्रॉ जोड़ करके ले आकर के बाठवाते थे इस बार ट्रॉक ए ट्रेक्टर लेजाने के जरूरत नहीं है इस बार लोग गाड़ी पर लदा लदा के जा रहे हैं कि हमको इनको बोट करना है जनता जागरित हो गई है कि इस बार बदला होगा यह और यह बदला चिराग पास्वा पैदा हुआ है और यहां इमान के चलिए कि नवादा में भी लगबग चिराग पास्वान ने अपना तैय कर लिया कि किसको देना है बिलकुल बिलकुल उसके बाद हाजिपूर की बात करें तो इसमें कोई संदेह है इसका नाम बताने की जरूरत है हाजिपूर में तो खु पैदा ने इनके साथ किया तो समस्थिपूर के सीट बेलाग छोड़ दिये है कि प्रिंस राज लड़े नहीं लड़े भाजपाद दे नहीं दे हमको देखना ही नहीं उससीट के तरह है इसलिए कि कल के डेट में प्रिंस राज ये नहीं कोः दे है आदी अवलादी दुच पुड़े आपको आपका भी समस्थिपूर सीट तरह नहीं लिए इसके अलावे जमूई की बात कर लिए तो जमूई की सीट पर ऐसा पेच फसाया उन्होंने कि जमूई तो हमको चाहिए चाहिए लेकिन अगर नितीस बाबु जमूई में अगर कहीं अपने करीबी को लाना चाहते हैं तो जहानाबाद हमको चाहिए जहानाबाद में उनका सबसे मजबूत उमिद्वार खड़ा है तो ऐसी स्थिती में यह पूरा का पूरा स्ट्रक्चर तयार है और भीतर से जो बात आ रही है कि यह जो मंत्री मंडल विस्तार का सगूफा था यह प जाना चाहते हैं तो वही बात है और कुछ नहीं हो सकता है कि इनको डिली का बनाया जा रहा हो राजबाल तहीं कर रहा हो कि ने उत्तर प्रतेश का बना दीजे बड़ा राजे है थोड़ा पंगला मिलेगा यह सब बात हो सकती हैं लेकिन फैर निगोसियेशन लाइक अफ ब बच नहीं गिया है निटीश कुमार की जहां तक इस्तिती है कि निटीश कुमार 10 से 11 सीटों से ज्यादा अपने उमिदवार नहीं उतार पाएंगे बाकी के उमिदवार भारती जन्ता पार्टी तही करेगी जैसे पिछली बार भी उसने कई उमिदवार दिये थे इसलिए सुनिल पिंटु अगर भड़कम पचा दिये पहले ही से अपना ठोक रहे हैं कि हम तो बाजबा वाले हैं इन सारी बातों को लेकर करके सब कुछ सेठ है बस सिर्फ इसकी घोशना बाकी है और यह संभाना है आपको मैं बताता हूं कि 24 घंटे के अंदर में यह सारी घोशना ह हो जाएंगे सब कुछ तयार है बस इंतजार करना है नितीज कुमार के फैसले का क्या होता है फैसला उस पर हमारी निगाए है फिलाल अभी के भीतर के बात में इतना ही लेकिन चड़ जाए लगतार भारत लाई पर जारी है धन्यवार पनोर्म कुरू जो सोचता है वो करता है अगर वीडियो पसंद आई और वा बिहार के राजनी और विहारियत से स्वरुकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ले ओजे गो घंटी बा उकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक ख़बर रुआ मुफ्त में मिल जाए अगर पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता नहीं तो जॉइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवादी